रामायण असली है या नकली? दोस्तों, कई सारे लोग रामायण महाभारत को नकली मानते हैं। वो ऐसा बोलते हैं कि रामायण कभी हुआ ही नहीं, वो सिर्फ रामायण को एक कल्पना मानते हैं। पर दोस्तों, ये धारणा सही नहीं है। विज्ञानियों को ऐसे अनेक स्थल मिले हैं जो रामायण काल में मौजूद थे। तो उन्हीं प्लेसेस के बारे में आज की वीडियो है। जो लोग रामायण को नकली मानते हैं उनके लिए एक तमाचा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पूरे भारत में सनातन धर्म का प्रसार करना ये हमारा मिशन है। अगर आपको हमारे प्रयास अच्छे लगते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस कीजिए। फैक्ट नंबर टेन, दोस्तों रामायण के अनुसार जब राम जी साकेत धाम चले गए थे तब हनुमान जी बहुत उदास हो गए थे। तब उन्होंने उसी उदासी में गंधमादन पर्वत पर चले गए थे। दोस्तों, आज गंधमादन पर्वत हिमालय के कैलाश पर्वत से उत्तर दिशा में स्थित है। आज ये पर्वत चीन के टिबेट क्षेत्र में है। कहा जाता है कि जो कोई भी इंसान इस पर्वत पर चढ़ा है वो कभी भी वापस नहीं आया। कई योगियों ने हिमालय के इस क्षेत्र में ग्यारह हेड वाले नागों को देखा है और कई यतियों को भी देखा है जिनकी हाइट बीस फुट से भी ज्यादा है। कई संतों ने गंधमादन पर्वत पर वानरों को भी देखा है। तो इससे यही पता चलता है कि रामायण असली है। फैक्ट नंबर नाइन, दोस्तों रामचरितमानस के अनुसार जब राम जी लंका तक सेतु बनाना चाहते थे तब उसके पहले उन्होंने शिवलिंग की स्थापना की थी। दोस्तों, क्या आप जानते हैं वो शिवलिंग आज भी मौजूद है? दोस्तों, रामेश्वरम में जो मंदिर है उसी में ये शिवलिंग आज भी मौजूद है। आज भी दुनिया के लाखों लोग इस शिवलिंग के दर्शन के लिए रोज आते हैं और इस शिवलिंग लाखों साल पुराना बताया गया है। दोस्तों, इससे भी यही पता चलता है कि रामायण नकली नहीं बल्कि असली है। फैक्ट नंबर एट, दोस्तों रामायण के अनुसार जब जामवंत जी ने हनुमान जी को उनकी शक्तियां याद दिलाई थी तब हनुमान जी महेंद्रगिरी पर्वत पर गए। तब उन्होंने महेंद्र पर्वत से लंका तक उड़ करके गए थे। दोस्तों, क्या आप जानते हैं वो पर्वत आज भी मौजूद है? दोस्तों, महेंद्र पर्वत भारत के ओडिशा राज्य के गजपति जिले के पूर्वी घाट पर स्थित है। दोस्तों, यही वह पर्वत है जहां से हनुमान जी लंका तक उड़ करके गए थे। दोस्तों, अब ये पर्वत में परशुराम जी निवास करते हैं। तो ये भी रामायण सच होने का पुख्ता सबूत है। फैक्ट नंबर सेवन, दोस्तों रामायण के अनुसार हनुमान जी ने लंका को जला डाला था जिससे वहां की मिट्टी काली काली हो गई थी। दोस्तों, ये जगह आज भी मौजूद है। दोस्तों, आज भी जहां पर रावण का घर था वहां की मिट्टी आज भी काली है और रावण के महल के बाकी के अवशेष भी आज हमको मिलते हैं। तो ये सब यही बताते हैं कि रामायण कल्पना नहीं बल्कि सच है। फैक्ट नंबर सिक्स, दोस्तों कहा जाता है कि जब वानर सेना पुल बना रही थी तब ये पत्थर पानी पर तैर रहे थे। यही सेम आज भी है। आज भी रामेश्वरम में ऐसे अनेक पत्थर हैं जो भारी होने पर भी पानी पर तैरते हैं। कई लोगों ने इसे देखा है। दोस्तों, सिर्फ इतना ही नहीं, श्रीलंका के मन्नार पर्वत में भी ऐसे अनेक पत्थर देखे गए हैं जो पानी पर तैरते हैं। आज भी साइंटिस्ट लोग इसके पीछे कारण ढूंढ नहीं पाए हैं। तो है ना, ये भी एक वंडरफुल प्रूफ। फैक्ट नंबर फाइव, दोस्तों ये एक ऐसा प्रूफ है जिसे भारत और श्रीलंका तो क्या पूरी दुनिया को हैरानी में डाल दिया है। दोस्तों, रामायण के अनुसार राम जी श्रीलंका को पत्थर के सेतु से गए थे। क्या आप जानते हैं ये राम सेतु आज भी मौजूद है? दोस्तों, ये फोटो अमेरिका के सैटेलाइट ने खींची है और पुरातत्व विभाग ने भी इसकी खोज की है। दोस्तों, भारत के रामेश्वरम द्वीप से लेकर श्रीलंका के मन्नार द्वीप तक ये सेतु है और खुद नासा भी ये मानती है कि कई लाख साल पहले ये पुल बनाया गया था। तो है ना ये एक अमेजिंग प्रूफ।
फैक्ट नंबर फोर, दोस्तों श्रीलंका में लुबड़ा येले नामक एक जगह है जहाँ पर सीता माँ का मंदिर है। वहाँ पास ही एक झरना बहता है जहाँ पे हनुमान जी के पैरों के बड़े बड़े निशान मिलते हैं। दोस्तों इस लुबड़ा येले के पास ही एक पहाड़ी है, वहां पर भी हनुमान जी के पैरों के निशान हमको मिलते हैं। तो है ना ये भी एक वंडरफुल प्रूफ। फैक्ट नंबर थ्री, दोस्तों रामायण के अनुसार जब रावण सीता माँ को ले जा रहा था तब जटायु ने सीता माँ की रक्षा के लिए रावण से युद्ध किया, पर रावण ने जटायु का पंख काट दिया था। तब जटायु एक पहाड़ी पर गिर गए थे। दोस्तों क्या आप जानते हैं वो पहाड़ी आज भी मौजूद है? दोस्तों केरल के कोलम पहाड़ी पर जटायु की मूर्ति बनाई गई है जिसे स्टैचू ऑफ जटायु कहा जाता है। दोस्तों कहा जाता है कि जटायु एक पहले व्यक्ति है जिन्होंने स्त्री को बचाने के लिए अपनी जान दी थी। तो है ना ये एक अमेजिंग प्रूफ। फैक्ट नंबर टू, दोस्तों रामायण के अनुसार रावण ने मां सीता को अशोक वाटिका में रखा था, पर क्या आप जानते हैं ये वाटिका आज भी मौजूद है? दोस्तों श्रीलंका में अशोक वाटिका को हागला बोटनिकल गार्डन के नाम से जाना जाता है और जहां पर सीता मां रहती थी उस स्थान को सीता येल्ले के नाम से जाना जाता है। दोस्तों मजे की बात यह है कि रामायण में अशोक वाटिका का जो वर्णन है ये वाटिका भी सेम वैसे का वैसा ही है। तो है ना ये एक पुख्ता सबूत। फैक्ट नंबर वन, दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि सरयू नदी अयोध्या से होकर बहती है। राम जी इसी नदी में रोज नहाया करते थे और आखिर में उन्होंने सरयू नदी में ही अपनी लीला समाप्त कर दी थी। दोस्तों क्या आप जानते हैं ये नदी आज भी है? दोस्तों सरयू नदी आज उत्तराखंड राज्य के कुमाऊं क्षेत्र में है। यह नदी हिमालय से आती है और अयोध्या से होकर बहती है। तो आज भी इस सरयू नदी को हम देख सकते हैं। तो यह है रामायण सच होने का पहला प्रूफ है। दोस्तों यही कुछ दस प्रूफ है जिसके बारे में मैंने बात की है। इससे भी ज्यादा प्रूफ रामायण के बारे में मिले हैं। इन सब चीजों से ही पता चलता है कि रामायण वास्तव में घटित हुई थी। तो आप इस वीडियो को शेयर जरूर करें, ये मेरा निवेदन है। तो हरे कृष्ण।
दोस्तों हम हमेशा सनातन धर्म के बारे में ऐसे ही गुप्त ज्ञान हमेशा लाते रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसे लाइक कीजिए, आप इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार वालों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर कीजिए। और थर्ड बात क्या है कि आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आपको ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट हमेशा इस चैनल से हमेशा मिलती रहेंगी। इसलिए आप क्या कीजिए, जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो stay blessed, stay awesome and go self made.